नवश्कर मैं हूँ सूक्रदी रोय चैटर जी और बॉल्सकाई में आप सभी का स्वागत है एसिडिटी के समस्या तब होती है जब आपके पेच से एसिड अपने ग्रास नली में भेता है इसकी वज़े से ग्रास नली के अस्तर में सूजन और जलन पैदा होने लगती है जब ऐसा होता है तो आपको अपने सीने या अगले में जलन महसूस होने लगती है इसे हार्ट बर्न भी कहते हैं ऐसे कई घरेलू उपचार हैं जो एसिडिटी के इलाज में मदद कर सकते हैं जैसे कई लोगों ने ये दावा किया है कि नीमबू पानी एसिडिटी की समस्या को कम करने में फायदे मंद है कुछ विश्रशग्यों का कहना है कि नीमबू और अन्य हट्टेफल एसिडिटी को गंभी रूप से बढ़ा सकते हैं वही कई लोग नीमबू पानी को इस समस्या का तोड मानते हैं बतादें कि नीमबू के सेवन से महतोपून स्वास्तला प्राप्त किये जा सकते हैं अगर आपको कभी कभी एसिडिटी की समस्या होती है तो ऐसे में अपने लक्षणों को कम करने के लिए नीमबू पानी का इस्तमाल हम ऐसे कर सकते हैं नीमबू का रस बहुत ही अमलिय होता है पानी में थोड़ी मात्रा में मिलाने पर ये पचने पर छारी ये प्रभाव डाल सकता है ये आपके पेट में असिड को बेसर करने में मदद करता है अगर आप इस घरेलू उपचार को आजमाने का निर्ने लेते हैं तो आपको आठ और पानी में एक चमबच ताजा नीमबू का रस मिलाना होगा फिर भोजन से लगभग 20 मिनिट पहले इसे पीने से उन लक्षणों को रोकने में मदद मिलती है जो भोजन करने के बाद शुरू होते हैं अगर संभव हो तो इस मिश्रण को स्ट्रॉ के माध्यम से पीना सुनिश्ट करें ये रस में मौजूद ऐसिट को आपके दातों को छूने और दातों के एनेमल को नश्ट करने से रोकता है और आपको इसकी अमलता के कारण कभी भी सीधे नीमू पानी का रस नहीं पीना चाहिए ये अच्छे से काम करें इसके लिए इसे पानी से पतला करने की आवशकता है ऐसे में ये संभव है कि नीमू पानी की मदद से आप अपनी एसिडिटी को दूर कर सकते हैं उमीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा वीडियो को लाइक और शेयर करें साथी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें